Hello guys, welcome back to the D S TecKnowledge YouTube channel. और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपके लिए बेस्ट और सेफ cloud storage कौन सा है आपके आईओएस और आपके एंड्रॉयड डिवाइस के लिए। तो let's get started. तो गाइस, सबसे पहले मैं आईओएस डिवाइस के iCloud के बारे में बात कर लेता हूँ, तो जो कि इनबिल्ट रहता है आईओएस डिवाइस के लिए, जिसमें आप ऐप डेटा, फोटोज़ और फाइल को अपलोड कर सकते हैं। बट आप यहाँ पे देख सकते हैं four point eight G B मैं यूज़ कर चुका हूँ फाइव जी बी में से, तो मेरे को और cloud storage की ज़रूरत पड़ेगी। तो कौन सा बेस्ट है, चलिए अपन बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले अपन बात करने वाले हैं अमेज़ॉन ड्राइव की, जो कि हाल ही में अमेज़ॉन ने इंडियन एंड्रॉयड यूज़र के लिए अवेलेबल किया है। तो इसके अंदर आप डॉक्यूमेंट्स, पिक्चर्स और वीडियो को अपलोड कर सकते हैं आपके डिवाइस में से। बट इसका अभी तक कंप्यूटर वाला वर्जन अवेलेबल नहीं है, इसीलिए आप कंप्यूटर से आपके मोबाइल के ऊपर कोई भी फाइल या फ़ोटोज़ अपलोड नहीं कर सकते हैं। और अब मैं इसकी free storage की बात करूं तो आपको फाइव जी बी तक का free storage अवेलेबल मिल जाएगा आपके अमेज़ॉन ड्राइव के अंदर। और एक आप अमेज़ॉन प्राइम मेंबर है तो आपको free unlimited photo storage मिलने वाला है। इसके दूसरे प्लान्स की बात मैं आपको वीडियो के एंड में सारे कंपेरेटिवली चार्ट के थ्रू बता दूंगा। तो अपन अब बात करते हैं अपने सेकंड cloud storage की, जो कि है dropbox. जी हाँ, आप एक सैमसंग यूज़र है तो आप dropbox बहुत इजीली यूज़ कर सकते हैं। बट आपके पास कोई और कंपनी का फ़ोन है तभी भी आप dropbox यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत आपको आने नहीं वाली है। तो इसमें एक क्लीन इंटरफेस ही है, जिसमें आप आपको प्लस का ऑप्शन मिल जाता है नीचे, जिससे आप आपके फ़ोटोज़, फाइल्स और सब कुछ आप आपके फ़ोन से cloud में डाल सकते हैं और फोल्डर वगैरह भी आप बना सकते हैं। और इसकी कंप्यूटर की भी साइट अवेलेबल है, तो आप आपके कंप्यूटर से मोबाइल के ऊपर कोई भी फ़ाइल ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो वो भी बड़े आराम से आप कर पाएंगे। तो आपको कोई ऐसी दिक्कत नहीं होने वाली है इसमें भी, और इसकी प्राइवेसी भी अच्छी है। और अब free storage की बात करें तो अप टू टू जी बी आपको free storage मिलेगा, जो कि कंपेरेटिवली सारे ही cloud storage में सबसे कम dropbox का है। तो अब मैं बात करूं अपने थर्ड cloud storage की, जो कि है Google drive and photos, जो कि सबसे लेस सिक्योर है। अक्रॉस the world लोगों ने यूज़ करना भी बहुत कम कर दिया है, ये चार्ट में आप देख सकते हैं। तो Google ड्राइव में भी बाकी जैसे ही cloud storage का आपको ऑप्शन मिल जाता है, आपकी फाइल्स वगैरह को आप अपलोड कर सकते हैं, Google डॉक्यूमेंट, शीट्स, स्लाइड्स, सबके जो जो उसकी एप्लीकेशन है उससे भी आप डायरेक्ट डेटा अपलोड कर सकते हैं आपकी Google ड्राइव पे, और आपके दूसरे डिवाइस पे भी आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। बट इसका अभी तक कंप्यूटर वाला वर्जन अवेलेबल नहीं है, तो आपको साइट के थ्रू ही आपको फाइल अपलोड करनी होगी आपके कंप्यूटर में से। और storage की बात करें तो यहाँ पर पंद्रह जी बी तक का storage आपको मिल जाता है, जो कि कंपेरेटिवली बाकी storage जो ऑफर करते हैं आपको उसमें सबसे ज़्यादा storage प्रोवाइड कर रहा है Google ड्राइव, जो कि सबसे लेस सिक्योर भी है साथ ही साथ प्राइवेसी को लेके। तो मैं सबसे लेस प्रीफर करूंगा कि आप Google ड्राइव को यूज़ करें। तो अब मैं बात करूं Google फ़ोटोज़ की, तो जिसमें आपको अनलिमिटेड फ़ोटो storage का ऑप्शन मिल जाता है। जब आप बैकअप सेटिंग में हाई क्वालिटी सिलेक्ट कर देंगे तो आप देख सकते हैं free अनलिमिटेड storage लिखा है, तो आपको अनलिमिटेड फ़ोटो आपके मोबाइल से आप अपलोड कर सकते हैं और डेली मोबाइल डेटा लिमिट है वो अनलिमिटेड सेट कर लेनी है। तो बाकी storage कंपनीज़ के मुकाबले Google फ़ोटोज़ आपको अनलिमिटेड फ़ोटो storage प्रोवाइड करता है, जो कि लेस सिक्योर भी है। तो मैं आपको कम प्रीफर करूँगा कि आप Google फ़ोटोज़ यूज़ करें, बाकी सारी एप्लीकेशन इससे ज़्यादा अच्छी और सिक्योर है, बट इतना ज़्यादा storage आपको अवेलेबल नहीं मिलने वाला है। और अब अपनी थर्ड और मोस्ट सिक्योर एप्लीकेशन की बात करूँ storage के लिए, जो कि है वन ड्राइव। जी हाँ, मैं बहुत टाइम से वन ड्राइव को यूज़ कर रहा हूँ, मेरे को कोई भी ऐसी प्राइवेसी को लेके कोई भी कंसर्न अभी तक तो हुए नहीं है और बहुत इजी टू यूज़ ये एप्लीकेशन है। और आप एक विंडोज़ पीसी यूज़ करते हैं तो आपको एक सीमलेस मेथड मिलेगी। जब आप आपके कंप्यूटर पे स्क्रीनशॉट भी लेते हैं तो आप आपके मोबाइल पे वो डायरेक्टली देख पाएंगे, कोई भी लैग आपको नज़र नहीं आएगा। और आप इजी टू यूज़ आपके मोबाइल से भी बैकअप ले सकते हैं, फाइल्स फ़ोटो सब कुछ अपलोड कर सकते हैं आप। आपकी एक्सेल सीट जो कि आधी है तो भी आप अपलोड कर सकते हैं। और आपको storage ऑप्शन जो है वो पाँच जी बी तक का free मिलता है और बाकी आप खरीद सकते हैं इसमें ज़्यादा आपको storage चाहिए तो। और फ़ोटोज़ तो इजी टू बैकअप है और ऑटो बैकअप का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। और पर्टिकुलर इसकी एप्लीकेशन विंडोज़ में भी अवेलेबल है और इजी टू यूज़ है मेरे हिसाब से और सबसे ज़्यादा सिक्योर है। और अब मैं बात करूँ इन सारी ही एप्लीकेशन में आपके लिए बेस्ट और सेफ cloud storage कौन सा है, तो मैं प्रीफर करूँगा वन ड्राइव। मेरे खुद के एक्सपीरियंस से और मेरे व्यू से आप वन ड्राइव प्राइवेसी को लेके बहुत ज़्यादा तगड़ा है। और आप एक सैमसंग यूज़र है तो आप dropbox यूज़ कर सकते हैं जो कि बहुत इजी टू यूज़ है। बट आप कोई और कंपनी का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो वन ड्राइव ही यूज़ करें जो कि ज़्यादा सिक्योर है। और इसी कैटेगरी में मैं तीसरे नंबर पे करूँगा वो है अमेज़ॉन ड्राइव को। जी हाँ, क्यों इसको मैंने तीसरे नंबर पे इसीलिए सेट कर रखा है क्योंकि इसकी अभी ज़्यादा फीचर अवेलेबल नहीं है। और चौथे नंबर पे है अपना Google ड्राइव एंड फोटोज़, जो कि सबसे ज़्यादा storage ऑप्शन प्रोवाइड करता है बट सबसे ज़्यादा लेस सिक्योर भी है इसीलिए। बट अब मैं बात करूँ अमेज़ॉन ड्राइव की आईओएस के लिए, तो आईओएस में अभी भी अमेज़ॉन ड्राइव अवेलेबल नहीं है इंडियन यूज़र के लिए। तो मैं आपको प्रीफर करूँगा iCloud, उसके बाद वन ड्राइव और तीसरे नंबर पे dropbox और एज यूजुअल चौथे नंबर पे Google फ़ोटोज़ और ड्राइव आपके आईओएस डिवाइस के लिए।
और इन सारे ही cloud storage ऑप्शन में से आप कोई भी एक का भी पेड वाला आप प्लान लेना चाहेंगे तो कौन सा आपके लिए वैल्यू फॉर मनी रहेगा, तो आप उनके पहले प्लान देख लीजिए। मैं एक एक करके आपकी स्क्रीन पे दे रहा हूँ। देखिए iCloud का है, ये अमेज़ॉन ड्राइव है, ये dropbox है, और ये Google photos and drives का है और ये वाला माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव का है। और ये जो है वो फाइनल चार्ट है, आप देख पा रहे होंगे। आप पॉज करके आपके लिए कौन सा सूटेबल और वैल्यू फॉर मनी है आप देख सकते हैं। तो hope you guys enjoy this video and आपको पता चल गया होगा कि कौन सा आपके आईओएस और एंड्रॉयड के लिए best cloud storage है। तो thank you for watching this video guys, see you in the next one.